आज का हमारा टॉपिक है work done in moving a body over a rough horizontal surface. ठीक है, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था acceleration of a body down a rough inclined plane. ठीक है, आज का हमारा टॉपिक है work done in moving a body over a rough horizontal surface. ठीक है, अब देखो इसके अंदर आप क्या यूज़ करोगे। सबसे पहले आपने क्या यूज़ लिया, आपने क्या लिया, एक सरफेस ले लिया। ठीक है, ले लिया सरफेस, उसके ऊपर आपने क्या रख दिया, एक ऑब्जेक्ट को रख दिया। ठीक है, ये क्या आपका एक ऑब्जेक्ट, इसको आपने क्या कर दिया, सरफेस के ऊपर रख दिया। ठीक है, वेट आपने लगा दिया W, W is equal to आपका क्या होता है, डब्लू इज इक्वल टू आपका एम जी होता है, नीचे आपने वेट लगा दिया एम जी। ठीक है, जितना आपने वेट लगाया है एम जी, उतना ही आप क्या लगाओगे ऊपर, नॉर्मल रिएक्शन, क्योंकि जो नॉर्मल रिएक्शन है वो किसको, वेट को क्या करेगा, बैलेंस करेगा। ठीक है, जो नॉर्मल रिएक्शन है वो वेट को क्या करेगा, बैलेंस करेगा। आर किसको रिप्रेजेंट करता है, नॉर्मल रिएक्शन को। ठीक है, फिर आपने क्या किया, इस बॉडी के ऊपर आपने पी क्या लगा दिया, फोर्स लगा दिया। ठीक है, आपने कोई भी ऑब्जेक्ट रखा था उसके ऊपर आपने क्या लगा दिया, फोर्स लगा दिया। ठीक है, फोर्स लगा के आपने इसको खिसका के यहाँ पे भेज दिया। ठीक है, यहाँ पे आपने फोर्स कितना लगाया है, क्योंकि इस एस डिस्टेंस पे आपने इतने दूर क्या लगा दिया, इसके ऊपर है फोर्स, पी क्या लगा दिया, फोर्स, एस डिस्टेंस दूर ये क्या आगे चला गया, ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो पी क्या है, पी किसको रिप्रेजेंट करता है, जो अप्लाइड फोर्स है उसको क्या करता है पी रिप्रेजेंट, क्योंकि हमने क्या लगाया इस वाले ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाया, फोर्स लगा के ही तो इसको यहाँ से खिसका के हमने कहाँ पे भेज दिया, यहाँ पे। यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस क्या है आपके पास, एस। ठीक है, जो एफ है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। ये किसको रिप्रेजेंट करता है, अप्लाइड फोर्स। जो भी हम अप्लाइड फोर्स, जो भी हम खुद से फोर्स लगा रहे हैं वो किसको रिप्रेजेंट करता है, पी को। और एस क्या है, डिस्टेंस दोनों ऑब्जेक्ट के बीच के। अब देखो work done in a moving a body over a rough horizontal surface के अंदर क्या आएगा, as on a level track R is balanced by weight M G of the of the body. जो वेट आपने लगाया है डब्लू, ठीक है, डब्लू इज इक्वल टू आपके पास क्या होता है, एम जी। ठीक है, जितना आपने वेट नीचे लगाया उतना ही आपने किसको लगाया, जो नॉर्मल रिएक्शन आर, उतना ही क्या लगाया आपने ऊपर। क्यों लगाया, क्योंकि ये वेट को क्या करेगा, यहाँ पे बैलेंस करेगा। To move the body on a level track we have to apply a force P. हमने क्या अप्लाई किया है, पी फोर्स अप्लाई करके हमने इस बॉडी, इस वाले ऑब्जेक्ट को उठा के कहाँ पे भेज दिया, यहाँ पे भेज दिया, ठीक है। कितनी दूर भेज दिया, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है, S. Which is least equal to, which is at least equal to the force of friction F. जो एफ है कैपिटल एफ, वो किसको रिप्रेजेंट करता है आपका फोर्स ऑफ फ्रिक्शन को, ठीक है। अब देखो जितना आपने क्या लगाया है, जो अप्लाइड फोर्स है उसकी वैल्यू किसके इक्वल आएगी, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। जितना ही आप इसके ऊपर क्या लगाओगे, फोर्स लगाओगे, उतना ही क्या लगेगा इसके ऊपर, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। तो पी की वैल्यू किसके इक्वल आएगी, एफ के इक्वल। पी क्या है आपके पास, पी किसको रिप्रेजेंट करता है, जो भी हम फोर्स अप्लाई कर रहे हैं उसको हम किससे डिनोट कर रहे हैं, पी से। और एफ से, कैपिटल एफ से हम किसको डिनोट कर रहे हैं, जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है। तो पी की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, कैपिटल एफ के। इसको हमने ले लिया equation है second. By applying the force suppose the body covers the distance S. हमने क्या मान लिया कि हमने ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स लगाया, ठीक है, हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा था, फिर हमने फोर्स लगा के इसको कहाँ पे भेज दिया, यहाँ पे। तो हमने यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस हमने किस क्या ले ली, एस। किससे रिप्रेजेंट कर दिया डिस्टेंस को, एस से। तो अब आपको पता है कि जो आपका work done होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। एफ से आप किसको रिप्रेजेंट कर रहे हो, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन को। इनटू में जो डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट भी बोल सकते हो और जो डिस्टेंस भी बोल सकते हो, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, एस। तो आप W is equal to F into S भी लिख सकते हो, और जो आपका पी है, अप्लाइड फोर्स है, उसकी वैल्यू किसके इक्वल है, आपके फोर्स ऑफ फ्रिक्शन की। तो यहाँ से इस वाले इक्वेशन में आप एफ की जगह पी भी पुट कर सकते हो, क्योंकि इक्वेशन सेकंड क्या है आपकी, P is equal to F. यहाँ पे आपने क्या पुट किया, एफ की जगह P, W is equal to P cross S आ गया, ठीक है। अब आप वापस से इसको P is equal to F है, वापस से आप पी की जगह क्या पुट कर सकते हो, एफ भी पुट कर सकते हो, तो एफ क्रॉस एस, ठीक है। अब आपको पता है कि mu coefficient of limiting friction होता है वो किसके इक्वल होता है कि force of friction upon normal reaction R, ठीक है। तो F is mu is equal to F upon R है आपके पास। यहाँ से अगर आप एफ की वैल्यू निकाल लोगे तो म्यू आर क्या चला जाएगा इसके मल्टीप्लाई में, म्यू इंटू आर किसकी वैल्यू आ जाएगी, एफ की वैल्यू क्या आ जाएगी, म्यू इंटू आर। अब W is equal to F cross S था ना, इस वाले इक्वेशन में आप क्या पुट करोगे, एफ की जगह म्यू आर पुट कर दोगे, तो W is equal to mu R into S, ठीक है। तो आर की जगह आप क्या पुट करोगे, इक्वेशन फर्स्ट क्या है, R is equal to M G. जितना यहाँ पे वेट लग रहा है उतना ही क्या है यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन। तो आपने आर की जगह क्या पुट कर दिया, एम जी। तो W is equal to mu R into S, F की जगह क्या पुट किया, म्यू आर। अब आर की जगह क्या पुट कर दिया, एम जी, ठीक है। तो mu into M G into S, ये आपकी किसकी वैल्यू निकल के आ गई, work done in moving a body over a rough horizontal surface.